गरीब मां की बेटियों ने खाई पहली बार Bahubali thali. संगीता हाथ में बोरा लिए सड़क के किनारे से चल रही होती है। काफी देर से मैं ये पन्नियां बीन रही थी, आखिरकार आज के खाने के लिए तो कूड़ा बिन ही लिया। इसे बेचकर रात के खाने का जुगाड़ हो जाएगा। अब अपनी दोनों बेटियों के पास जाती हूँ। तभी उस रेड लाइट पर काफी भीड़ नजर आती है। रेड लाइट पर इतनी सारी भीड़ लगी है, लगता है किसी का एक्सीडेंट हो गया है। जल्दी से जाकर देखती हूँ। संगीता जैसे ही भीड़ में घुसकर वहां देखती है तो वहां कोई और नहीं बल्कि उसकी छोटी बेटी निधि खून में लथपथ पड़ी होती है, जिसे देखते ही उसका कलेजा फट जाता है। बेटी, बेटी ये क्या हो गया? अरे किसने मेरी बेटी का एक्सीडेंट कर दिया? कौन था वो? कौन जालिम था? क्या गरीब लोगों की हालत दिखाई नहीं देती किसी को? किसी ने यहाँ भी तक एम्बुलेंस भी नहीं मंगवाई। अगर कोई अमीर का बच्चा यहाँ पड़ा होता तो तुरंत अस्पताल पहुंच जाता। कोई मेरी मदद करो, <laughs> कोई मेरी मदद करो। संगीता तड़पते तड़पते रो रही होती है। वहीं उसकी बड़ी बेटी बबीता भी रो रही होती है। तभी एक आदमी एम्बुलेंस को कॉल करके एम्बुलेंस को बुलाता है, जिसमें संगीता अपनी बड़ी बेटी के साथ अपनी छोटी बेटी को अस्पताल लेकर पहुंचती है। डॉक्टर, मेरी बेटी को देखो, उसकी हालत बहुत ज्यादा बुरी है, बहुत ज्यादा खून बह चुका है।
परेशान मत होइए प्लीज, हमें अपना काम करने दीजिए, हम आपकी बेटी को बचा लेंगे।
ऐसा कहकर डॉक्टर संगीता की बेटी निधि का इलाज करने के लिए चला जाता है, जिसके बाद कुछ देर का इलाज चलता है और डॉक्टर संगीता के पास आकर कहता है,
सर पर चोट आई थी, हमने पट्टी कर दी है, आपकी बेटी को कुछ नहीं हुआ है, सब ठीक है। आप चाहो तो अपनी बेटी को लेकर जा सकती हो।
डॉक्टर ऐसा कहकर चला जाता है। संगीता बहुत खुश होती है, जिसके बाद वो अपनी बेटी बबीता के साथ अपनी छोटी बेटी को देखने उसके पास जाती है। बेटी तू ठीक तो है ना? हाँ माँ, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। आखिर ये एक्सीडेंट कैसे हुआ तुम्हारा? लाल बत्ती पर एक आदमी की गाड़ी साफ कर रही थी। वो आदमी मुझे पैसे देने वाला था, लेकिन गाड़ी साफ होते ही ग्रीन लाइट हो गई और वो आदमी तेजी से वहां से गाड़ी ले गया। इसी के चलते अचानक से पीछे से एक बहुत तेज गाड़ी आई और मेरा उससे एक्सीडेंट हो गया। एक तो हमारी पहले ही किस्मत खराब है, ऊपर से ये सब अगर होगा तो मेरी हिम्मत ही टूट जाएगी। परेशान क्यों हो रही हो माँ, सब कुछ ठीक हो जाएगा, भगवान पर भरोसा रखो। संगीता अपनी दोनों बेटियों के साथ अस्पताल से निकलकर अपनी टूटी फूटी झोपड़ी की तरफ जाने लगती है, लेकिन रास्ते में एक रेस्टोरेंट पड़ता है जहां पर सभी लोग Bahubali thali खा रहे होते हैं। उस थाली में कई प्रकार की सब्जी, रोटी, अलग अलग पकवान होते हैं, जिसे देखकर निधि वहीं रुक जाती है और अपनी माँ से कहती है, माँ जरा उधर देखो, कितनी बड़ी थाली है और उसके अंदर तो कितनी सारी अलग अलग प्रकार की सब्जियां, रोटी, दही, रायता, आइसक्रीम सब कुछ है। माँ मुझे वो खाना खाना है। सर पर चोट लगने से क्या तुम्हारा दिमाग हालत खराब हो गई है क्या? तुम्हें पता है ना हम लोगों की इतनी हैसियत नहीं है कि हम वहां का खाना खा सकें। कितना बड़ा रेस्टोरेंट है, जितने का हम वहां खाना खाएंगे उतने में तो हम पूरे एक महीने का राशन डलवा लेंगे।
पगली ऐसा क्यों कहती हो? भगवान ने चाहा तो एक ना एक दिन हम ऐसा खाना जरूर खाएंगे। तभी वहां पर एक वेटर आता है और उन्हें देखकर कहता है,
तुम तीनों माँ बेटी यहाँ खड़ी खड़ी उस थाली को क्या देख रही हो? तुम्हें पता है उस थाली का नाम क्या है? उसे बाहुबली थाली कहा जाता है और वो हर किसी के नसीब में नहीं है। बहुत ही नसीब वाले लोगों के नसीब में होती है बाहुबली थाली। वो बहुत महंगी है। चलो अब दूसरे के खाने पर नियत मत डालो। चलो जल्दी जाओ यहाँ से, चले जाओ यहाँ से।
वेटर ऐसा कहकर उन तीनों माँ बेटी को वहां से भगा देता है, जिसके बाद वो तीनों माँ बेटी अपना मायूस चेहरा लेकर वहां से अपनी टूटी फूटी झोंपड़ी में पहुंच जाती हैं, जहां पर बचे हुए राशन से ही संगीता अपनी दोनों बेटियों के लिए सूखे चावल उबालकर उन्हें दे देती है। भगवान का शुक्रिया अदा करके इस खाने को खाना शुरू करो। संगीता के साथ उसकी दोनों बेटियां भगवान का शुक्रिया अदा करके रूखे सूखे चावल खाकर सो जाती हैं, जिसके बाद अगले दिन फिर से वो कूड़ा बीनने निकल पड़ती है। वहीं पूरे दिन निधि के मन में उसी थाली के बारे में सब चल रहा होता है। देखते ही देखते शाम होने लगती है। चलो बच्चियों, घर पर चलने का टाइम हो गया है। संगीता के कहने पर उसकी दोनों बेटियां उसके साथ चलने लगती हैं। चलते चलते फिर से वही रेस्टोरेंट आ जाता है, जिसमें तीन दोस्त बैठकर बाहुबली थाली खा रहे होते हैं।
ओहो, ये बाहुबली थाली तो बहुत ही ज्यादा हैवी है, एक इंसान से तो खाई ही नहीं जा सकती।
<laughs> सही कहा भाई तूने, इससे अच्छा तो हम एक ही थाली मंगवा लेते। बेकार में हम तीनों ने अपनी अलग अलग बाहुबली थाली मंगवाई।
एक काम करते हैं, जितना खाना था हमने खा लिया, अब इसे बाहर कूड़े में फेंक देते हैं और पैसे पे करके हम यहाँ से चले जाते हैं। इतना ज्यादा खाना मेरे खाने के बस की नहीं है यार।
अमीर दोस्त अपनी अपनी थाली उठाकर रेस्टोरेंट के बाहर आ जाते हैं। वो उन थाली को फेंकने ही वाले होते हैं कि तभी निधि उन्हें उस थाली को फेंकने से रोक लेती है और कहती है, नहीं नहीं, इसे मत फेंको, इसे हमें दे दो, हमें ये खाना खाना है, बहुत जोरों से भूख लगी है, मैंने आज तक बाहुबली थाली कभी नहीं खाई। तीनों दोस्त निधि की मासूमियत को देखने लगते हैं। तभी वहां निधि की बड़ी बहन बबीता आती है और निधि के मुंह पर चमाट मारते हुए कहती है, बहुत हुआ निधि, माँ ने तुम्हें कुछ ज्यादा ही सर पर चढ़ा रखा है, चलो अब यहाँ से घर चलो। बबीता निधि का हाथ पकड़कर वहां से जाने लगती है। पीछे खड़ी हुई उनकी माँ संगीता भी रोते हुए चलने लगती है। ये नजारा देख तीनों दोस्त हैरान रह जाते हैं और आपस में बातें करने लगते हैं।
अमीर लोग खाना कितना ज्यादा वेस्ट करते हैं और इन गरीबों को देखो, इन्हें एक समय का खाना भी बहुत ही नसीब से मिलता है।
हाँ दोस्त, हमारे लिए यह थाली खरीदनी कितनी मामूली सी बात है और इसे फेंकना तो हमारे लिए और भी मामूली है, लेकिन इस थाली का खाना उनसे पूछो जिन्हें नसीब नहीं हो पाया आज तक।
मेरे पास एक प्लान है।
अर्जुन अपने दोनों दोस्तों को अपने प्लान में शामिल करके उनके साथ कई सारी बाहुबली थाली खरीद कर गरीब लोगों में बांटता है, जिसके बाद आखिरी में वो बाहुबली थाली की तीन थालियां लेकर वो तीनों दोस्त संगीता की टूटी फूटी झोंपड़ी में पहुंच जाते हैं।
माफ़ करना, हम बिना बुलाए ही यहाँ पर आ गए, लेकिन हम यहाँ आप लोगों की मदद करने आए हैं। जानते हैं कि आप लोगों को हमारी मदद की ज़रूरत नहीं, अपनी मेहनत का आप लोग खाते हो, लेकिन आप लोगों ने कभी ये बाहुबली थाली नहीं खाई, आज इसे खाकर देखिए।
अर्जुन की इतना बोलते ही वो तीनों माँ बेटी बहुत खुश होती हैं, जिसके बाद निधि पहले अपनी माँ और अपनी बहन की तरफ़ देखती है, जिसके चलते बबीता मुस्कुराकर अपनी बहन निधि से कहती है, मैंने तुम्हें चाटा मारा, उसके लिए मुझे माफ़ करना और घबराओ मत, ये खाना तुम्हारे लिए ही आया है। तुमने आज तक बाहुबली थाली नहीं खाई ना? चलो, अब तुम्हारे सामने बाहुबली थाली रखी है, जल्दी से खा लो। बबीता के इतना कहते ही निधि बहुत ज़्यादा खुश होती है और खुशी से बाहुबली थाली खाने लगती है। निधि इतनी भूखी थी कि वो पूरी थाली अकेले ही चट कर जाती है। वहीं संगीता और बबीता भी अपने हिस्से की थाली खाने लगती हैं। वो तीनों माँ बेटी अपनी थालियाँ खाने के बाद तीनों दोस्तों का शुक्रिया अदा करती हैं। तुमने आज हमें बाहुबली थाली खिलाई है, ये आज कोई सपने से कम नहीं है। हमारी मदद करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। उन तीनों माँ बेटी की बेबस गरीबी देखकर उन तीनों की आँखों में आँसू आ जाते हैं। तभी अमित बोल पड़ता है।
हम तीनों दोस्त अनाथ हैं, हमारा इस दुनिया में कोई नहीं था। हमने अपने बलबूते पर हमने तरक्की की और आज अपनी पसंद की ज़िंदगी जी रहे हैं। इसी के चलते हम वो वक्त भूल गए जो हमने आपके जैसा गुजारा था। ना हमारी माँ है, ना हमारी बहन। क्या आप हमारे परिवार का हिस्सा बनना चाहोगे?
संगीता खुशी से उन्हें हाँ कर देती है। इसके बाद वो तीनों दोस्त उन्हें अपना परिवार मानकर अपने साथ रहने की जगह देते हैं, जिसके बाद सभी एक साथ खुशी खुशी रहने लगते हैं।
समोसे खा लो, समोसे, ताजे करारे गर्मा गर्म खस्ता समोसे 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 खा लो, समोसे।
भरतपुर रेलवे स्टेशन लोगों की भीड़ से खचाखच भरा हुआ था। स्टेशन के एक ओर बगल में बैठकर नौ महीने की गर्भवती बबीता समोसे बना रही थी और उसका गरीब पति मोहन समोसे बेच रहा था। जी देखो ना कितनी रात हो गई है, हमारी पाँचों बेटियाँ घर पर अकेली होंगी, अब हमें घर चलना चाहिए। फिर दोनों गरीब पति पत्नी बचे कुचे समोसे लेकर घर चल देते हैं। तभी मोहन खुश होकर बबीता से कहता है,
बबीता, भगवान की दया से आज हमारे समोसे बढ़िया बिक गए और अच्छी कमाई हो गई है।
चलो अच्छा है, आज हमारी पाँचों बेटियाँ पेट भर कर खा तो सकेंगी और फिर हमें अपने आने वाले छठे बच्चे के भविष्य के बारे में भी तो सोचना है। बात करते हुए दोनों पति पत्नी रेलवे स्टेशन की पटरी से जा रहे होते हैं। तभी छाए हुए अंधेरे में मोहन का पैर पटरी में फंस जाता है। लाख छुड़ाने के बाद भी मोहन का पैर पटरी से नहीं निकल पाता। इतने में पटरी पर ट्रेन आ जाती है। बबीता रोते हुए कहती है, जी जल्दी कीजिए, ट्रेन आ रही है।
बबीता, शायद मुझे अपने बच्चे का मुँह देखे बिना ही जाना होगा। तुम्हें हमारे इस बच्चे की कसम, बबीता जाओ यहाँ से।
ये बोलते हुए मोहन बबीता को पटरी से धक्का दे देता है और रेलवे स्टेशन की उस पटरी पर ही बबीता को दर्द शुरू हो जाता है।
आह, माँ, कोई है, मेरी मदद करो, मेरा बच्चा। बबीता इधर उधर देखते हुए मदद मांगने लगती है, मगर पटरी एकदम सुनसान थी। थोड़ी देर में वह एक बेटे को जन्म देती है। जैसे तैसे हिम्मत जुटाकर बबीता अपने बच्चे को घर की चौखट तक लेकर घर आती है। तभी उसकी पांचों बेटियां राधा, सुमन, आशा, प्रिया और दिव्या दौड़कर उसके पास आती हैं और दर्द में तड़पते हुए बबीता खुश होकर कहती है, देखो मेरी बेटियों, तुम्हारा भाई हुआ है। पांचों बहनें अपने भाई को प्यार भरी नजर से देखने लगती हैं। तभी बबीता अपनी जिंदगी की आखिरी सांसें गिनते हुए छटपटा कर कहती है, आ, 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 मेरी बच्चियों, अपनी माँ को माफ कर देना। मैं तुम सबको इस तरह से छोड़कर जा रही हूँ, मगर जाते जाते मैं तुम पांचों को तुम्हारे इस नन्हे भाई की जिम्मेदारी देकर जा रही हूँ। तुम पांचों इसका ख्याल रखोगी ना? वादा करो। ये बोलकर बबीता उस बच्चे को राधा की गोद में दे देती है और राधा कहती है, हाँ माँ, हम वादा करते हैं, अपने भाई का ख्याल रखेंगे। इसके साथ बबीता भी मर जाती है और उसके घर में खुशी से बढ़कर रोना पिटना लग जाता है। दस साल की राधा उनमें सबसे बड़ी थी। सोनी और आशा सात और आठ साल की थी, प्रिया पांच साल की और दिव्या तो बस दो साल की थी। ये हम पांचों बहनों का इकलौता भाई है, इसीलिए इसका नाम प्रतीक है। ऐसे ही समय बीतता है। घर का खर्चा चलाने के लिए राधा और आशा कुछ घरों में झाड़ू बर्तन करने लगते हैं। सुमन, मैं और आशा काम पर जा रही हैं, हमारे राजा भैया का ख्याल रखना। आप बिल्कुल भी चिंता मत करो राधा दीदी, मैं अपने प्यारे भाई का अच्छे से ख्याल रखूंगी। राधा और आशा के जाने के थोड़ी देर बाद ही प्रतीक रोने लगता है। नहीं नहीं मुन्ना, रोते नहीं, चुप हो जा। सुमन दीदी, लगता है हमारे भैया राजा को भूख लगी है, इसे दूध पीना है। अच्छा प्रिया, तू प्रतीक को अपनी गोद में लेकर थोड़ी देर के लिए चुप करा, मैं तब तक दूध गर्म करती हूँ। भाई की भूख के लिए सुमन बड़ी मेहनत से लकड़ियां तोड़कर, आंच जलाकर, चूल्हे का धुआं झेलकर, दूध गर्म करके बड़े ही प्यार से उसे गोद में लेकर चम्मच से फूंक फूंक कर दूध पिलाती है।
बस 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 बस, मेरे भाई को भूख लगी थी ना, दीदी दूध गरम करके ले आई है।
ऐसे ही पांचों बहनें अपने इकलौते भाई का ख्याल रखती हैं। हालांकि दिव्या ना समझ थी, मगर वह भी अपनी चारों बहन की देखा देखी बड़े ही प्यार से प्रतीक को पुचकारती। कोई बहन उसे नहलाती धुलाती तो कोई उसकी मालिश करती और रात में जब साथ मिलकर उसे सब लोरी गाकर सुलाती।
लल्ला लल्ला लोरी, दूध की कटोरी, दूध में बताशा, मुन्ना करे तमाशा। लल्ला लल्ला लोरी, दूध की कटोरी, दूध में बताशा, मुन्ना करे तमाशा।
ऐसे ही अब पांच से सात साल बीत जाते हैं और आशा और राधा मिलकर प्रतीक और अपनी तीनों बहनों दिव्या, प्रिया और सुमन को स्कूल भेजने लगती हैं।
यह जूते के धागे बांधना बड़ा ही मुश्किल है।
क्या हुआ मेरे प्यारे भाई को?
देखो ना आशा दीदी, ये जूते के धागे मुझसे बंध ही नहीं रहे।
लाओ मैं बांध देती हूँ। आशा अपने सूट पर अपने भाई के गंदे जूते रखकर भी बड़ी ही खुशी से जूतों का धागा बांधती है। वह जब कभी भी स्कूल में प्रतीक का किसी से भी झगड़ा होता तो उसकी तीनों बहनें अपने भाई के लिए सभी से भिड़ जाया करती। ऐसे ही देखते देखते दस साल और निकल जाते हैं और प्रतीक की स्कूली पढ़ाई भी पूरी हो जाती है। बड़ी ही खुशी के साथ प्रतीक अपने स्कूल के रिजल्ट लेकर घर आ रहा होता है।
जब मैं अपने स्कूल का रिजल्ट राधा दीदी, आशा दीदी और सुमन दीदी को दिखाऊंगा और ये बताऊंगा कि इस स्कॉलरशिप के बेस पर मेरा एडमिशन एकदम फ्री में शहर के बड़े कॉलेज में होने वाला है, तो मेरी बहनें मेरे लिए कितना खुश हो जाएंगी।
तभी प्रतीक देखता है कि लखन और उसके गुंडे उसकी दोनों बड़ी बहनों आशा और राधा के साथ छेड़खानी कर रहे हैं।
आजा मेरी गाड़ी में बैठ जा, ओए आजा मेरी गाड़ी में बैठ जा। अरे अब आ भी जा मेरी हीरोइनी, इतने नखरे क्यों दिखा रही है?
इस तरह से किसी की बहन का पीछा करते हुए तुझे शर्म नहीं आती? हमारा रास्ता छोड़ दे लखन, वरना शोर मचा मचा कर हम लोगों को इकट्ठा कर लेंगी। राधा दीदी, तुम भी किसके मुंह लग रही हो? पता नहीं इसके घर में माँ बहन है कि नहीं। इतने में लखन आशा का हाथ पकड़ लेता है। तभी गुस्से में आकर प्रतीक उसे बहुत मारता है।
तेरी हिम्मत कैसे हुई मेरी बहन को हाथ लगाने की? मैं तेरी जान ले लूंगा।
प्रतीक, मेरे भाई छोड़ दे उसे, घर चल।
<laughs> ले जा इसे। अरे तेरी बहनें सत्ताईस की उम्र में खुले सांड की तरह सड़कों पर घूमेंगी तो यही होगा।
घर आकर प्रतीक आंसू भरी आंखों के साथ अपनी बहनों से कहता है,
आशा दीदी, राधा दीदी, बस बड़ी बहन होने का बहुत फर्ज निभा लिया आपने। मेरे लिए आपने अपना अपना घर भी नहीं बसाया, मगर अब इस भाई की बारी है, मुझे अपना फर्ज निभाना है।
सिर्फ तुम ही क्यों मेरे भाई, तुम्हारी तीनों बहनें भी तुम्हारे साथ खड़ी हैं।
हाँ प्रतीक, मेरे भाई तुम्हारी ये बहन भी तुम्हारे साथ है और हम दोनों तो अभी तुम्हारी दो चार साल और जान खाएंगी।
इसके बाद प्रतीक अपनी तीन बहनों आशा, राधा और सुमन की शादी के लिए रिश्ते ढूंढने लगता है और तीनों की शादी आनंद, राजेश और यश से पक्की हो जाती है।
प्रतीक, सबसे छोटे भाई होकर भी अपनी बहनों के लिए जो कर रहे हो वो बहुत बड़ी बात है। हमें तुम्हारी बहनें पसंद हैं और हमें कोई भी दहेज नहीं चाहिए।
इसके बाद तीनों बहनों की शादी की रस्में शुरू हो जाती हैं और वह भाई आंसू भरी आंखों के साथ एक एक करके अपनी तीनों बहनों को हल्दी लगाता है।
भगवान करे मेरी बहनों को इस भाई के भी हिस्से की खुशियां मिल जाएं और इस भाई की भी उम्र मेरी बहनों को लग जाए।
आशा, सुमन, देखो हमारा भाई आज सही मायने में बहुत बड़ा हो गया है। माँ, हमने अपना वादा पूरा किया माँ। इसके बाद बड़े ही धूमधाम से प्रतीक अपनी बहनों की शादी करके उन्हें डोली में बिठाकर विदा करके भाई होने का हक और फर्ज दोनों ही बड़ी ही खूबसूरती से निभाता है।
जीजा जी, मेरी बहनों का ख्याल रखना। जाओ दीदी।
विदाई के वक्त आशा, राधा और सुमन फूट फूट कर रोती हैं। <laughs> भैया, अपना ख्याल रखना और हमारे जाने के बाद अपनी बहनों को भूल मत जाना। प्रिया, दिव्या, जो जिम्मेदारी माँ ने हमें दी थी, अब वह हम तुम दोनों को देकर जा रहे हैं। एक दूसरे का ख्याल रखना। आप भी अपना ख्याल रखना राधा दीदी। अपनी तीन बहन आशा, राधा और सुमन का घर बस जाने के बाद प्रतीक मेहनत से आगे की पढ़ाई पूरी करता है और अपने पैरों पर खड़ा हो जाता है, जिसके बाद वह दिव्या और प्रिया की शादी करके उनके भाई होने का हक और फर्ज को निभाता है।